सो हेलो गाइस, मेरा नाम है Sajid Saifi and you are watching Gyan Drops. दोस्तों, अगर आपके पास ICICI Bank का credit card है और आपने उससे बहुत ज़्यादा शॉपिंग कर ली है तो आपको यहाँ बदले में कंपनी की तरफ से यानी कि बैंक की तरफ से कुछ रिवार्ड पॉइंट दिए गए हैं। अगर आप उन रिवार्ड पॉइंट को कैश में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको Step-by-Step सारा प्रोसेस बताऊंगा। इसके लिए आपको तीन से चार स्टेप फॉलो करने होंगे और उन सभी स्टेप को फॉलो करने के बाद आपके ICICI Bank के credit card के ऊपर जो आपको रिवार्ड पॉइंट मिले हैं आप उनको कैश में कन्वर्ट कर पाएंगे बहुत ही ईजिली। इससे पहले मैंने अपने चैनल के ऊपर एक वीडियो अपलोड किया था और उसके अंदर मैंने आपको HDFC Bank के credit card के ऊपर जो आपको रिवार्ड पॉइंट मिलते हैं उनको हम किस तरह से कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं, उस वीडियो के अंदर मैंने आपको उसका प्रोसेस बताया था। लेकिन चलिए फिलहाल हम ICICI Bank के credit card के ऊपर जो रिवार्ड पॉइंट हमें मिले हैं हम उनको कैश में कन्वर्ट करके देखेंगे और आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है ताकि आपको जो स्टेप वगैरह है कोई भी आपका मिस ना हो जाए, ताकि आपको फिर बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए अब हम फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं। सो फाइनली गाइज, हम अपने credit card के एप्लीकेशन के अंदर आ चुके हैं एंड उसके बाद यहाँ आपको माई कार्ड का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। सिंपली आपको my card वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड उस पर क्लिक करने के बाद आपके पास जितने भी credit card होंगे ICICI के वो सारे के सारे आपको इस एप्लीकेशन के अंदर शो हो जाएंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ अपना सेकंड वाला credit card सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड जैसे ही आप credit card को सेलेक्ट करते हैं तो उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और आपको देखना है कि आपके पास जो रिवार्ड पॉइंट है वो कितने हैं। एंड जैसा कि अभी आप देख रहे हैं मेरे पास दो हज़ार छियानवे यानी कि two thousand ninety six reward point है। चलिए मैं इनको रिडीम करके आपको दिखाता हूँ और यहीं पर आपको एक रिडीम नाउ का एक ऑप्शन शो हो रहा होगा। सिंपली आपको रिडीम नाउ पर क्लिक करना है एंड जैसे ही आप रिडीम नाउ पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह की विंडो ओपन हो जाएगी। एंड जैसा कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ आपको काफ़ी सारे प्रोडक्ट देखने को मिल जाएंगे। अगर आप चाहें तो अपने रिवार्ड पॉइंट के जरिए इन प्रोडक्ट को भी बाई कर सकते हैं अगर आपके पास इन प्रोडक्ट के हिसाब से रिवार्ड पॉइंट हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि यहाँ आप कैश में कन्वर्ट कर लें अपने रिवार्ड पॉइंट को तो सिंपली आपको ज़्यादा कुछ दिमाग मारने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ सर्च बार जो आपको देखने को मिल रहा है सिंपली आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है अमेज़ॉन और आपको यहाँ अमेज़ॉन के जो वाउचर वगैरह हैं उनकी लिस्ट आपको शो हो जाएगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। फिलहाल मेरे पास जो ये रिवार्ड पॉइंट है उनके हिसाब से मैं यहाँ पाँच सौ रुपये तक का अमेज़ॉन ई वाउचर बाई कर सकता हूँ। तो फिलहाल मैं यहाँ पाँच सौ रुपये वाला वाउचर सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि आप कितने तक का गिफ्ट कार्ड बाई कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पाँच सौ रुपये का मैंने सेलेक्ट कर लिया है एंड जैसा कि अभी आप देख रहे हैं अगर आप पाँच सौ रुपये का अमेज़ॉन का गिफ्ट कार्ड बाई करते हैं तो इसके लिए आपको दो हज़ार पॉइंट्स की ज़रूरत होगी और फिलहाल मेरे पास दो हज़ार पॉइंट से ज़्यादा हैं। एंड उसके बाद यहाँ आपको बॉटम में एक ऐड टू कार्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको ऐड टू कार्ट पर क्लिक करना है एंड तो उसके बाद आपको प्रोसीड टू कार्ट का ऑप्शन शो हो रहा है। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद प्रोसीड टू चेकआउट का एक ऑप्शन शो होगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है एंड जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपके सामने जो आपकी डिलीवरी इन्फॉर्मेशन वगैरह है वो आपको शो हो जाएगी, जैसे कि आपका नाम, आपकी जीमेल आईडी।
और आपका मोबाइल नंबर, आपका घर का एड्रेस और आपने कितने पॉइंट खर्च किए हैं, कितने रुपए का वाउचर खरीदने के लिए, वो सारी की सारी डिटेल आपको शो हो जाएगी। सिंपली आपको प्रोसीड टू रिडीम का एक ऑप्शन शो हो रहा है, बस आपको इस पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ही एक ओटीपी आएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, बस आपको उस ओटीपी को यहाँ एंटर कर देना है और उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हैं तो सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका जो प्रोसेस है वो सारा का सारा कंप्लीट हो जाएगा। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देख रहे हैं यहाँ हमने सक्सेसफुली अपने रिवार्ड पॉइंट से एक अमेजोन का गिफ्ट कार्ड बाई कर लिया है। एंड जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ ऑर्डर is placed successfully का मैसेज भी मुझे शो हो चुका है और आप अपने ऑर्डर की डिटेल भी सारी की सारी यहाँ पर देख सकते हैं। और आपने जो अमेजोन का वाउचर बाई किया है वो आपकी मेल आईडी पर आपको सेंड कर दिया जाएगा। सो फाइनली गाइस, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं आईसीआई की तरफ से यहाँ मेरे पास एक मेल आ चुका है और इस मेल के अंदर जो हमारा अमेजोन का वाउचर है उसकी सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर आप Click Here पर क्लिक करके और भी डिटेल इसकी देख सकते हैं। एंड जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर आप अपने वाउचर की डिटेल को डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल मैंने यहाँ डाउनलोड कर लिया एंड डाउनलोड करने के बाद इसकी जो भी इंफॉर्मेशन वगैरह है वो आपको सारी की सारी यहाँ देखने को मिल जाएगी। चलिए अब मैं आपको अपने इस वाउचर को अमेजोन की आईडी में ऐड करके दिखाता हूँ। कुल मिलाकर आपको इस वाउचर को रिडीम करके दिखाता हूँ। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देख रहे हैं यहाँ आपको इस गिफ्ट वाउचर के अंदर एक वाउचर कोड देखने को मिलेगा, इसको आपको सिंपली कॉपी कर लेना है। चलिए फिलहाल मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। एंड उसके बाद आपको आना है अपनी अमेजोन की एप्लीकेशन के अंदर। चलिए फिलहाल हम अमेजोन की एप्लीकेशन के अंदर चलते हैं। सो फाइनली गाइज हम अमेजोन की एप्लीकेशन के अंदर आ चुके हैं। अब आपको जो बॉटम में ये मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है एप्लीकेशन के अंदर, आपको इस पर क्लिक करना है। एंड उसके बाद जो ये पे बिल का ऑप्शन शो हो रहा है आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद जैसा कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ मेरा जो अमेजोन पे बैलेंस है अभी ये जीरो रुपीज़ शो कर रहा है। कुल मिलाकर जो मेरा बैलेंस है वो अभी जीरो है। अब आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आपको एक सेक्शन देखने को मिलेगा गिफ्ट कार्ड एंड वाउचर्स का। सिंपली आपको इसके अंदर जो ऐड ए गिफ्ट कार्ड का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, बस आपको इस पर क्लिक करना है। एंड उसके बाद यहाँ आपको एक कॉलम देखने को मिलेगा, इसके अंदर आपको जो आपने गिफ्ट कार्ड का जो कोड कॉपी किया था उसे यहाँ पर पेस्ट कर देना है। चलिए फिलहाल मैं उसको यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। एंड सो नेक्स्ट स्टेप में आपको जो ये add gift card to balance का ऑप्शन शो हो रहा है, बस आपको इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद जैसा कि भी आप देख रहे हैं जो हमारा वाउचर है हमने उसे सक्सेसफुली रिडीम कर लिया है और यहाँ पर जो गिफ्ट कार्ड एडिट सक्सेसफुली का मैसेज भी मुझे शो हो चुका है। चलिए एक बार हम अपना अमेजोन का पे बैलेंस उसको चेक करके देख लेते हैं। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देख रहे हैं जो हमारा पे बैलेंस है वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ हमें शो होने लगा। तो कुछ इस तरह के स्टेप को फॉलो करके आप काफ़ी ईजिली अपने किसी भी ICICI के credit card का जो रिवार्ड पॉइंट होता है उसको कन्वर्ट कर सकते हैं कैश में। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।